आओ हम यीशु से मिलने को जाए, जल्दी ही आता है बादलों में यीशु, हम उनके संग हो जाएँगे, हालेलुया हम गाएँगे, हम उनके संग हो जाएँगे, हालेलुया हम गाएँगे, हालेलुया आमीन, हालेलुया, हालेलुया आमीन, हालेलुया, ओ हालेलुया आमीन, हालेलुया, हालेलुया आमीन, हालेलुया, ओ हालेलुया आमीन, हालेलुया, हालेलुया आमीन, हालेलुया, ओ हालेलुया आमीन, हालेलुया, हालेलुया आमीन, हालेलुया। कोई पूछेगा आपका जीवन का आशा क्या है, तो उसके लिए एक सर्वे चलाएँगे तो बहुत कुछ बोल सकता है। मुझे आ, मकान खरीदना है, कार खरीदना है, मुझे बहुत बड़ा इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, आ, ऐसा करना है, ऐसा वैसा करना है, ऐसे करके बहुत सारे जीवन का लक्ष्य को, होप को लोग बताएँगे, मैं उसके लिए जीवित है। और कोई कहेगा अपने बच्चों को पढ़ाई करवाना है और उनका सेटलमेंट को मैं देखने के लिए चाहता हूँ। कैसे बातें लोग बोल सकता है, प्रभु को जानने वाले भी बोल सकता है, लेकिन जीवन का सबसे बड़ी आशा बाइबल कहती है अनंत जीवन है। यदि आपके पास अनंत जीवन का आशा है तभी आप आगे प्रभु के साथ में जीने में मजा है। हालेलुया। आपके पास, विश्वासी जन के पास, जिसने यीशु मसीह पर विश्वास किया सचमुच और अपने जीवन का पापों को पवित्र लहू से शुद्ध किया गया है, पाप से धोया गया, नया जीवन मिला। किसके लिए? यहाँ रहने के लिए नहीं। प्रभु ने कहता है सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता और उसके पुत्र यीशु मसीह को जानना वही है आनंद जीवन। आपका सारे जीवन का आशा आनंद जीवन में है। इसलिए यीशु ने कहा इस संसार में पूंजियों को जमा करने के लिए कोशिश मत करो। ऐसा जगह अपने अपने पूंजियों को जमा करो जहाँ पर चोर नहीं आता है, सेंध नहीं लगाता है और चोरी नहीं करता है, ना जंग लग जाता है। ऐसे जगह पर अनंत जीवन का वारिस परमेश्वर मुझे और आपको बनाया है। एटर्नल लाइफ अनंत जीवन ही मसीहत का अल्टीमेट फेथ है। Ultimate faith, ultimate hope, that is eternal life. Ultimate target, ultimate goal, that is eternal life, अनंत जीवन। यदि आपका विश्वास उस पर आधारित नहीं है, ये संसार में आप थक जाएँगे। प्रभु का वचन साफ कहता है, हम कुछ लेके नहीं आया, ना हम कुछ लेके जाएँगे। जो कुछ भी आप कमाएँगे, खाएँगे, पिएंगे, यूज करेंगे, यहीं पर रहेगा। और इसलिए आपका ultimate goal, target eternal life होना है। जिसका जीवन में इसकी आशा नहीं है, वो आज जीवन में रो रहा है, उसका होप नहीं है। परिस्थितियों को देख करके, व्यक्तिगत जीवन का, पारिवारिक अवस्थाओं का, सोचते सोचते सोचते, गिनते गिनते गिनते, कैलकुलेट करते करते उनके जीवन में पराजय को दिखाई पड़ रहा है, उनके जीवन में अशांति को दिखाई पड़ रहा है, उनके जीवन में सक्सेस और अनसक्सेस दोनों देख रहा है। ये संसार है, इसलिए इस संसार से बचाने के लिए यीशु मसीह इस जगत में आया है। हालेलुया। कैसे आपको बचाएँगे यीशु अल्टीमेटली? उसने कहा, जो मुझ पर विश्वास करता है वो मरने पर भी जीवित रहेगा। अंतिम दिनों में, अंतिम दिनों में मैं उसको पुनर्जीवित करूंगा, उसको जिलाऊंगा। That is your goal, that is your दर्शन। उसी के लिए यीशु आपको बुलाया है, आपका शरीर को जी उठने के लिए और आप परमेश्वर के साथ हमेशा रहने के लिए यीशु क्रूस पर मारा गया है। और आपका सारे दर्शन, आपका सारे विश्वास, आपका सारे टारगेट आनंद जीवन पर लगाना है। नहीं है तो आप इस संसार में दुखित और निराशाओं में जीवन को चलाना पड़ेगा। आपका शरीर में कुछ भी धूल पड़ने से, आपका शरीर में कुछ भी दुख और तकलीफ, निराशा आने से, यदि आपके पास आनंद जीवन का प्रत्याशा है, आशा है, तब आप आगे जाएँगे। नहीं है तो फिर इस संसार का लोग का दुख आपके साथ में भी होगा। जॉन चैप्टर 14 में और अन्य कई जगहों में यीशु ने डायरेक्टली बोला है, मैं आने वाला हूँ। हम केवल यीशु मसीह के इंतज़ार के लिए वेट करता है। कलीसिया केवल ये वेटिंग शेड है, जैसे एक गाड़ी आने के लिए, जैसे बस आने के लिए। बस में बड़े-बड़े सिटीज़ में आप देखेंगे, टाउन्स में आप देखेंगे, वहाँ पर वेटिंग शेड होता है रोड के किनारे में। उसका नंबर का बस आने तक वो अपने वेटिंग शेड में स्टे करता है और वेट करता है। तो सेम वे यीशु मसीह का आने तक वेट करने का वेटिंग शेड केवल है चर्च।
और यहाँ पर आपको रह सकता है, आराम कर सकता है। आप बिना पानी का, बिना धूप से आप रेस्ट कर सकता है, ताकि ये रेस्ट परमानेंट नहीं है। ये आपका गाड़ी का नंबर, जिस गाड़ी में आपको चढ़ना है वो गाड़ी आने वाला है, उसके लिए आप इंतज़ार कर रहा है। इसलिए यीशु जल्दी ही आने वाला है, यीशु मसीह जल्दी ही आने वाला है। कलीसिया उसका तैयारी करता है, कलीसिया लोगों को, विश्वासी को उसके लिए रेडी करता है। कैसे कलीसिया रेडी करता है? विश्वास में मजबूत बनाता है और पवित्रता में, जिद्दता में कलीसिया को ले चलता है, क्योंकि एक भी बर्ड भटक ना जाए, स्वर्ग तक पहुंच जाए। यह कलीसिया का काम होता है। यदि आप सचमुच आपका विश्वास प्रभु पर है तो आप इस पर आनंदित हो कि आप आनंद जीवन का बारिश बन गया है और आपके यीशु जल्दी ही आने वाला है। वो बादलों में आया, आएंगे। उसने एक बार पृथ्वी में आया, second time is coming in the cloud. वो बादलों में होकर वो आने वाला है आपको लेके जाने के लिए। ये सबसे बड़ा विश्वास है ये एक विश्वासी का, यीशु आ रहा है मुझे ले जाने के लिए। और उस दिन आपका शरीर जी उठेंगे। और यदि आप इस पर विश्वास करता है तब you are a true believer. Otherwise काम के लिए यीशु के पीछे पड़े हैं। हालेलुया। कोई किसी का नाम ले रहा है और आप यीशु का नाम ले रहा है, बस इस संसार का आशीषों के लिए। बाइबल में लिखा हुआ है फर्स्ट कोरिन्थियन चैप्टर 15 में पौलुस ने कहा, यदि इस संसार के ही आशीषों के लिए आप यीशु मसीह पर विश्वास किया है तो आप सबसे बड़ा दौर्भाग्यवान व्यक्ति है, आपसे बड़ा अनलकी पर्सन इस दुनिया में नहीं होगा, क्योंकि यीशु मसीह इस संसार में हमें मकान और कार देने के लिए क्रूस पर बलिदान नहीं हुआ है, आपको आनंद जीवन देने के लिए उसने आया है। आपको इटर्नल लाइफ ले जाने के लिए, आपका शरीर मृत्यु से जिलाने के लिए। सारे मानव जाति कुछ न कुछ बोलता है, परंतु यीशु बोलता है कि मनुष्य का शरीर जी उठेंगे, फिर से जी उठेंगे, मनुष्य का शरीर जी उठेंगे और वो फिर से जीवन को हासिल करेंगे। ये परमेश्वर को उद्देश्य था। दाऊद ने, दाऊद से परमेश्वर ने कहा कि मेरा पवित्र जन का शरीर को मैं सड़ने नहीं दूंगा।
भविष्यवाणी दाऊद से परमेश्वर ने कहा, यह भविष्यवाणी को पूरा करते हुए प्रेरितों का काम अध्याय दो में आप पढ़ेंगे, जिस वक्त पत्रोस ने खड़े होकर के यहूदियों से प्रचार किया, पत्रोस ने उस वचन को कोट किया जिसको, जिस वचन को दाऊद के लिए परमेश्वर दिया था। परमेश्वर ने कहा, मेरा पवित्र जन को मैं सड़ने नहीं दूँगा। कौन है पवित्र जन? शैतान ने बताया मरकुस का सुसमाचार में यीशु को देख करके, ये परमेश्वर का पवित्र जन है, मेरे पवित्र जन को मैं सड़ने नहीं दूँगा। वो दाऊद को दिए हुए प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए यीशु मसीह को, जिसने तूने क्रूस पर बल-, बलि चढ़ा दिया गया है, उसको परमेश्वर ने फिर से जिलाया है। और वो प्रभु और कर्ता है, वो प्रभु और राजा है। He is the king and the Lord. वो मसीहा और प्रभु है, ये दोनों दो अर्थ है। हालेलुया। और इसलिए वहां पर पत्रोस ने कहा, वो यीशु को, पवित्र जन को परमेश्वर सड़ने नहीं दिया, उसका शरीर जी उठा है। और ये जी उठा है और वो स्वर्ग में प्रवेश किया गया। दूसरा प्रतिज्ञा, अंतिम दिनों में मैं सरी सारे शरीरधारियों को पवित्र आत्मा को उंडेलूंगा। ये दूसरा प्रतिज्ञा जिस मसीह ने जी उठा उसके द्वारा भेजा गया है, वही है आज पेंतिकोस के दिन में हमारे ऊपर आप देख रहा है। मसीह का और पवित्र आत्मा का दोनों का भविष्यवाणी का शक्ति को, भेद को वहां पर खोल दिया। पौलुस ने कहा वो फर्स्ट लाइन में था, मसीह जैसे उठ, जी उठा है वैसे हम सब जी उठेंगे। हालेलुया। इसलिए यीशु मसीह ने खुद कहा, जो मुझ पर विश्वास करेंगे वो मरने पर भी जी उठेगा। कब्रिस्तान, आपने जितना कब्रिस्तान को देख रहा है उसमें कई ऐसे लाशों को दफनाया गया है, कब्र भी बनाया है, परंतु यीशु आने का दिन उसमें से मुर्दे जी उठेंगे और यीशु के साथ बादल में उठा लिया जाएँगे और वो परमेश्वर के साथ में रहेंगे। ये विश्वास करने का अनिवार्य और अवश्य वचन है। This is the real faith, this is the true faith. आपका शरीर का पुनरुत्थान, आपका शरीर का पुनरुत्थान तब डेंटिंग पेंटिंग कम करेगा, शरीर का शोभा का विषय में सोचना बंद करेगा, अननेसेसरी क्लीनिंग, क्लेंसिंग, शारीरिक अभ्यास, एक्सरसाइजेस लोग बंद करेगा, क्योंकि ये शरीर नश्वर है। हालेलुया। पीड़ा नहीं, मृत्यु नहीं, अनंत जीवन है।
पीड़ा नहीं, मृत्यु नहीं, आनंद जीवन है। पीड़ा नहीं, मृत्यु नहीं, आनंद जीवन है। प्रभु के दूतों के संग आराधना करेंगे। ओ हो, प्रभु के दूतों के संग आराधना करेंगे। आओ हम यीशु से मिलने को जाए, जल्दी ही आता है बादलों में यीशु। आओ हम यीशु से मिलने को जाए, जल्दी ही आता है बादलों में यीशु। हालेलुया। कुछ अ, लोग आकर के उससे सदूकी यीशु मसीह को फंसाने के लिए ऐसा कुछ अ, सवाल किया है, गुरु अ, पुनरुत्थान होगा तो कैसा होगा, हम कैसे अ, दिखाई पड़ेगा? हम सब स्वर्गदूत के तरह बन जाएगा। आज जैसे स्वर्गदूत है वैसे मैं और आप बन जाएगा। हमारा शरीर पुनरुत्थित होगा और हमारा स्पिरिट परमेश्वर के साथ में रहेंगे। हम एक पर्सन, एक आत्मिक शरीर के साथ परमेश्वर के साथ में रहेंगे और उस झुंड में जुड़ जाएगा। जब आप रेवलेशन की किताब में पढ़ेंगे तो वहाँ पता चलता है अनेक लोग सफ़ेद वस्त्र पहनते हुए परमेश्वर को आराधना कर रहा है। वो मैं और आप है। यदि आप और मैं विश्वास के साथ रहेंगे तो ये होगा। जितना आज दुनिया का ग्लैमर को देख करके आपको और मुझे और दुनिया को ये शक आएगा, क्या ये दुनिया कभी अंत होने वाला है? क्या इतना खूबसूरत दुनिया बन रहा है ना? बहन भाई, ऑलरेडी हाइड्रोजन बॉम्ब फूट गया है। हालेलुया। <laughs> कितना दिन लेगा आप देखते रहिए। हो सकता है आप ही का समय में ही हाइड्रोजन बॉम्ब फोड़ना शुरू करेगा। हालेलुया। जो खूबसूरती से आज बनाया है थोड़े समय के लिए है। जो लग्जरियस बिल्डिंग्स बनाया है थोड़े समय के लिए है। जो luxurious IT technologies, computer technologies बनाया गया है थोड़े समय के लिए है। उसके बाद में सब विनाश होने वाला है। हालेलुया। देश देश गड्ढा बन जाएगा, आग से गो, आग का गोला ऊपर उठेगा और बॉम्ब का बारिश शुरू हो जाने का समय लगभग आ गया है। हालेलुया। इसलिए आप नहीं आशा रखें इस दुनिया में। प्रभु यीशु ने कहा ये सब समाप्त हो जाएंगे, आकाश और पृथ्वी ढल जाएगा, परंतु मेरा वचन कभी नहीं ढलेगा। आपकी आशा क्या है? उसके साथ में वो दुनिया जो सोच रही है अरे युद्ध आ रहा है हम भी मर जाएंगे ना, आपका सोच और विचार ये होना चाहिए मेरा प्रभु दरवाजे के पास है, वो निकट है, मुझे ले जाने वाला है। और यीशु ने ये आज नहीं कई दिनों के पहले भविष्यवाणी किया है। हम वो पवित्र और सिद्ध लोग हैं, अनुग्रह के लोग हैं, ब्लेसिंग के लोग हैं। हम आनंद के साथ बोल सकता है मुझे यीशु छुड़ा लिया गया है।
मुझे यीशु चुरा लिया गया है संसार के साथ में सत्यानाश होने के लिए नहीं, मेरी आत्मा को स्वर्ग ले जाने के लिए। सबसे बड़ा चुनौती यीशु देता है, क्योंकि, अ, सबके सब चीज़ में चुनौती और कॉलिंग और डिसीजन और चूज़ करने का विषय होता है। कपड़ा लेने के पहले आप चूज़ करेंगे कौन सा शर्ट करें कि टी शर्ट खरीदे, और उसमें कन्फ्यूजन। जब आप टेक्सटाइल्स में चले जाएंगे कौन सा कलर लेना, ये कलर लेना कि वो कलर लेना, वहाँ बहुत बड़ा कन्फ्यूजन। और वहाँ पर फाइनली आप कोई भी कलर ले लेता है चूज़ करके, आप साड़ी खरीद रहा है और मार्केट में चले जा रहा है, ज़मीन लेने का समय, मकान लेने का समय, हर चीज़ में, स्कूल कॉलेज में जाने का समय आपके सामने चुनौती है, कौन सा ले ले, एक कम से कम आपको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि बिना लेते हुए आपका काम पूरा नहीं हो सकता है। शादी करने के पहले चार लड़कियां आते हैं फ़ोटो लेकर के, या फिर चार लड़के का फ़ोटो आता है, किससे शादी करे। फाइनली किसी से आप मजबूर हो जाता है और फाइनल हो जाता है, मैं इसी से शादी करूंगा। जीवन का हर एक क्षेत्र में आपको चुनौती है, आपका चूज करने का विषय होता है। परंतु बाइबल कहती है सबसे बड़ा चुनौती आपके सामने, आप स्वर्ग जाएंगे या फिर नरक जाएंगे। इसलिए आप चूज करें, मुझे स्वर्ग जाना है या नरक जाना है। यदि स्वर्ग जाना है तो यीशु का लहू केवल आपको स्वर्ग लेके चलेंगे। उसका लहू से शुद्धता और पापों से मन फिराना और पश्चाताप करना और उसका वचन पर जीवित रहेंगे, क्रूस उठा करके उसको पीछे चलेंगे, तब आप स्वर्ग का वारिस होंगे। नहीं तो इस संसार के लोग जिस जगह जाने वाला है वहां पर आपका भी जगह होगा। फैसला है और चुनौती है, बहुत बड़ा संघर्ष है। आप चूज करें, दुनिया चाहिए कि परमेश्वर चाहिए, स्वर्ग चाहिए कि नरक चाहिए। यीशु ने क्लियर कट सबका वचन दिया है, आप सेलेक्ट कर सकता है, आपका वक्त है। हालेलुया। मृ-, लेकिन याद रखिएगा, मृत्यु के बाद कोई सिलेक्शन नहीं है। जो कुछ भी करना है अभी करना है, क्योंकि यीशु ने दुनिया में आया दुनिया को बचाने के लिए। यही पर सारा अंडरस्टैंडिंग होना है, यही पर चूज करना है, मुझे कौन सा रास्ता चाहिए। Hallelujah, praise the Lord. पैसा हो नहीं हो, मान्यता हो नहीं मान्यता हो, प्रभु के साथ में चलने से आनंद जीवन मिलेगा। और इसको हल्का समझता है, समझिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। धोखा नहीं, झगड़ा नहीं, शांति ही शांति रहेगा। धोखा नहीं, झगड़ा नहीं, शांति ही शांति रहेगा। प्रभु के आनंद से दिल मेरा भर जाएगा।
प्रभु के आनंद से दिल मेरा भर जाएगा। आओ हम यीशु से मिलने को जाए, जल्दी ही आता है बादलों में यीशु। आओ हम यीशु से मिलने को जाए, जल्दी ही आता है बादलों में यीशु।